नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। ये वीडियो होने वाला है KCC vs PHK के बीच जो होगा HongKong T20 का मैच। केसीसी गाइस अपने तीनों मैच विन किया, पीएचके एक विन किया, एक लूज किया, बट कुछ एक्सपेक्ट अनएक्सपेक्टेड चेंजेस हो सकते हैं जो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ होने वाला है, तो इसलिए मेक श्योर करना वीडियो अंत तक देखो। जो जो गाइस न्यू हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बिकॉज मैं ऑलरेडी वीडियोस जो जो है DREAM11 fancy प्रीमियर लीग का दोनों मैच का वीडियो अपलोड कर दिया, अपलोड कर दिया मैंने already women's T twenty challenge cup हम लोग जो कवर कर रहे हैं। गाइस ये जो सीरीज था वुमेन्स टी ट्वेंटी चैलेंज बहुत अच्छा गया फिलहाल हम लोग के लिए, मैं दिखाऊंगा आपको। बट जो जो चैनल में न्यू हो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, एंड हमारे टेलीग्राम चैनल एकदम फ्री में ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। फाइनल टीम आपको इधर मिलने वाला है, आप सर्च कर सकते हो fantasyduniya टेलीग्राम पे जाके, और डायरेक्ट लिंक मिलेगा आपको कॉमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ सबसे ऊपर रहेगा, ठीक है। मैं एक ऐप का भी लिंक दे दूंगा जहाँ पे मैं स्मॉल लीग खेलना पसंद करता हूँ, बिकॉज वहाँ पे कमीशन कम है, कंपटीशन कम है। ये आ, कुछ विनिंग्स था एक हमारे भाई ने, मैंने आगे वाला वीडियो में भी बोला, हर टाइम में पॉसिबल नहीं है, बट हर टाइम में हम लोग ट्राई करते हैं एक बेटर विनिंग का, जैसे कि भाई ने one lakh twenty five thousand win किया, साथ ही साथ सैमसंग ए फिफ्टी वन। तो आई होप ऐसा विनिंग आप सबको हो। एंड जो जो न्यू होगा इस टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन हो जाना, बट यूट्यूब वीडियोस जरूर देखना, बिकॉज इससे ही आपको जीएल मिलने वाला है अगर आप यूट्यूब वीडियो ढंग से देखते हो तब। एंड जो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करके ज्वाइन हो जाओ। तो मैं ANALYSIS स्टार्ट करने वाला हूँ। केसीसी गाइस रैंक वन तीनों विन किया, एक विन एक लॉस के साथ। पीएच के रैंक थ्री में एक लॉस किया है गाइस एचसीसी के खिलाफ, बट पीएएच के जो लास्ट ईयर का विनिंग टीम था इस साल एक मैच लूज किया है गाइस। रीज़न मैं अगर बोलूँ तो गाइस इनका बॉलिंग उस मैच में सही नहीं था, 189 रन ओपनिंग कर लिया था हांगकांग क्रिकेट क्लब, एक बहुत अच्छा इनिंग्स थे था किंचित शाह के साथ से गाइस, बट इनका जो मेन बॉलर है ना नसरुल्ला राना, आई थिंक कुछ इंजरी प्रॉब्लम होगा तो शायद इस मैच में बैक करेंगे, तो बैक करते हैं तो ज़रूर से ले लेना, ठीक है। केसीसी की तरफ से जे एटकिंसन का रिकॉर्ड सोलह जीरो चौवालीस, ये लास्ट मैच में 44 किया था, वन डाउन। आई थिंक एक बहुत अच्छे अटैकिंग बैट्समैन है, जरूर रख सकते हो। विकी सेक्शन में आई थिंक बेटर होगा आप जीशान अली से इनको लेना। सिमनदीप सिंह टू डाउन खेले थे गाइस, आई डोंट थिंक आपको इनको लेना चाहिए। बारह सोलह एक, प्रीवियस ईयर के रिकॉर्ड भी बहुत खास नहीं है। रॉडी कॉक्स का लास्ट मैच बहुत अच्छा खेला था, अच्छे प्लेयर है, डिसेंट ओपनिंग करेंगे। की कार्ट सी कार्टर सत्ताईस दस, फोर्थ डाउन। मोहम्मद खान जो ओपनर है अंडर सेवनटीन में, शायद चांस ना मिले, शायद हो सकता है इनो, इनको ये मैच में चांस मिले। जी बोटफिल मिडल ऑर्डर खेलते हैं गाइस, पचास ओवर के क्रिकेट्स खेलते हैं गाइस, ये कुछ चेंजेस हो सकते हैं इस टीम में, ठीक है। आप इसलिए ढंग से देख लेना किसका कहाँ पे बैटिंग पोजीशन है, बिकॉज ये दो तीनों मैच विन किया, ऑलमोस्ट फाइनल सिक्योर है इनका, मतलब ऑलमोस्ट नहीं टू हंड्रेड परसेंट फाइनल सिक्योर है, तो आई थिंक चेंजेस होंगे। वाकस बरकत जो एक अच्छे गाइस ऑलराउंडर है, बट इस साल कुछ ज़्यादा किया नहीं, आई थिंक इस मैच में इनको आप एक बेहतर रोल में देखोगे, लोअर ऑर्डर बैटिंग करते हैं।
एक लेग स्पिनर है तो यार I think leg spinner से अगर थोड़ा ज़्यादा ओवर डलवाया जाएगा तो ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे। एक मैच में बॉलिंग किया नहीं, एक में आठ रन किया था, एक विकेट लिया था पंद्रह रन, फिर नौ रन बॉलिंग नहीं किया, फिर सत्रह रन एक विकेट था जो लास्ट मैच था इनका, ठीक है। आइजाज खान ओपनिंग करेंगे राइट मीडियम प्लेइंग इलेवन में ये खेल रहे हैं, मतलब प्लेइंग इलेवन तो कमाल के चॉइस है। एक मैच में चार विकेट भी लिया, एक में एक wicket, last match wicket less, but ये कुछ ना कुछ कर देंगे आपको, जरूर पॉइंट देंगे, मस्ट पिक हो जाते हैं। एल डी बियांको का रिकॉर्ड है नहीं मेरे पास। पी भगवत जो पार्ट टाइम है, अंडर फिफ्टीन का रिकॉर्ड मिला मुझे इनका, मिडल ऑर्डर में खेलते हैं guys and part timer bowling करते हैं। जे डेविडसन सबको मालूम है, एक मस्ट पिक है बॉलिंग सेक्शन से, एक विकेट दो विकेट चार विकेट कमाल के फॉर्म में भी है इस साल। बट जो प्लेयर आपको तंग करेगा वो होगा ए त्रिवेदी। अब आता हूँ मैं जो मुद्दे की बात में, ए त्रिवेदी को कब लेना है। अगर केसीसी फर्स्ट बॉलिंग करता है तो I think KCC almost match जीत जाएगा। अगर फर्स्ट इनिंग्स इनका बॉलिंग हुआ तो तब ए त्रिवेदी को आप जरूर ट्राई कर सकते हो, बिकॉज शायद तब थोड़ा ज़्यादा ये बेनिफिट दे आपको, बिकॉज केसीसी के पास ऑलरेडी छः बॉलर है, तो ए त्रिवेदी को लेके सातवां बॉलर हो जाते हैं। एटलीस्ट इनके पास कंफर्म बॉलर्स है पाँच से छः, तो ए त्रिवेदी शायद कम ओवर डाले। देखो एक मैच में केवल दो ओवर डाला था, दोनों बॉल में दो विकेट, एक मैच में तीन ही ओवर डाले थे, तीन विकेट ले गया था, मतलब इसका मतलब ये बंदा कुछ तो विकेट टेकिंग एबिलिटीज़ है इनके पास। बट ये सेकंड इनिंग्स में शायद आप इनको ना लो तो बेटर होगा, बिकॉज तब कितने बॉलिंग चांसेस मिलेंगे थोड़ा डाउट है, बट फर्स्ट इनिंग्स में जरूर ट्राई कर सकते हो। ए इकबाल आई थिंक एक बेटर कंपेयर करोगे तो त्रिवेदी से एक बेटर चॉइस, बिकॉज देखो मैंने इनका लिखा है लास्ट सीजन इनका चार मैच में सात विकेट था, इस सीजन में हर मैच में एक विकेट, इवन बॉलिंग से भी किफ़ायती। तो मेरी टीम का एक बहुत इंपॉर्टेंट चॉइस, मैं सेम बात बताऊंगा, अगर फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग होता है, बॉलिंग होता है इनका, एक बार मस्ट पिक हो जाते हैं। अगर सेकंड इनिंग्स बॉलिंग होता है रिस्क लेके देख सकते हो ड्रॉप करने का, बट फर्स्ट इनिंग्स में आई थिंक बेटर होगा इकबाल के साथ जाओ। कैडी एक और बॉलिंग ऑप्शन, तो इनके पास बॉलिंग ऑप्शंस बहुत ज़्यादा है गाइस। डी पेस्को जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गाइस, एक चीज़ मैं जरूर बताऊंगा, ये जो पूरा सीजन है ना, मतलब सीजन बोल सकते हो और बोल सकते हो हांगकांग में जितने भी मैचेस दिखोगे, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स जो जो है ना उनको थोड़ा ज़्यादा बेनिफिट मिल रहा है, पिच से ज़्यादा परचेस मिल रहा है, बिकॉज ये बंदे लोग विकेट विकेट बॉलिंग करते हैं तो बॉल ऊंचा नीचा रहेगा तो ज़्यादा बेनिफिटेड होते हैं, ना कि फिंगर स्पिनर और राइट आर्म ऑर्थोडॉक्स ये लोग से थोड़े ज़्यादा आई थिंक बेनिफिटेड, मतलब बेटर प्ले करते हैं, खास करके ऐसे पिचेस में, मतलब टूटा हुआ पिचेस में लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, राइट। अब आता हूँ मैं गाइस PAHK के तरफ। जीशान अली प्लेइंग इलेवन में थे गाइस, खेल रहे थे चार मिडल ऑर्डर, फिर तेईस मिडल ऑर्डर। बाबर हयात इस टीम का मेन बैट्समैन उनचालीस चौंतीस दोनों इनिंग्स में। रावायत का लास्ट ईयर का रिकॉर्ड नौ लोअर ऑर्डर में, सज्जाद उनतालीस वन डाउन, फिर एक टू डाउन। ये अगर आते हैं ना इन दोनों, ये बैटिंग पोजीशन है इन दोनों का खेलने का, ठीक है। डी बुखारी जो प्लेइंग इलेवन में थे, एक मैच में दो विकेट, फिर चार पच्चीस जीरो, बट बैटिंग से परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है डी बुखारी, जो आइडियली आप एक्सपेक्ट करोगे बैटिंग से ज़्यादा परफॉर्मेंस देते हुए guys. Right arm slow bowler है, तो स्लो बॉलर को थोड़ा ज़्यादा हेल्प जरूर मिलता है गाइस ऐसे विकेट्स में। हमीद खान एक मैच में ओपन किया था, एक में middle order lower order bowling डाले थे, बट बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव, दो सैंतीस पे एक, आई डोंट थिंक आपको इनको लेना है। अनास खान देखो यहाँ पे भी जो दोनों सबसे सक्सेसफुल बॉलर है इस टीम का, दोनों क्या है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, तो इसीलिए मैं बताता हूँ लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को मिस मत करो, खास करके ऐसे मैचेस में, ठीक है, डोमेस्टिक मैचेस में। चार अठारह दो, चार अड़तालीस एक, चौंतीस, फिर लोअर ऑर्डर में तो अनस खान जरूर खेलेंगे नेक्स्ट मैच। और यासिर मुर्तजा इकतीस दो विकेट, फिर चार अट्ठाईस एक, ओपनिंग में एक ही रन केवल किया था, ठीक है। इनका जो एक मैच हारा था, आई थिंक इनका सबसे बड़ा प्रॉब्लम हो रहा है टी अफजल को लेके, जो आइडियली एज अ ओपनर खेलते हैं, बट इस सीजन इनको नीचे भेजा रहा है, एक प्रॉब्लम। दूसरा बात, इनको ना देखो शुरू में शायद तीन से चार ओवर शुरू में करा दे रहा है, तो आई थिंक ये एक सही मतलब टैक्टिक्स नहीं है, ज़रूर एक ओवर रखना चाहिए। इनका डेथ इश्यूज है गाइस, पी ए एच के का सबसे बड़ा इशू होने वाला है डेथ बॉलिंग, तो ज़रूर टी अफजल को रखना चाहिए, ले, बाकी टीम का मर्जी। दो विकेट है, चार चौदह दो, फिर चार एक सत्रह जीरो है लास्ट मैच में टू, बट एक अच्छे ऑलराउंडर है, ऐसा बॉलर मत लेना इनको, ऐसा ऑलराउंडर भी पिक कर सकते हो। अभी भी बैटिंग से पिक नहीं किया, अच्छा नहीं खेला है, बट एक अच्छे बैट्समैन भी है। M Hussain Khan guys, M Hussain खास ऑप्शन है नहीं, ए नहीं शायद ना खेले। मोहम्मद बलाल दोनों मैच में ओपनिंग करते हुए फ्लॉप। अलियान जहीर मोहम्मद अंडर सेवनटीन से आ रहे हैं गाइस। नसरुल्ला राना अगर खेलते हैं तो रिकॉर्ड देखो लास्ट ईयर का चार छब्बीस दो चार ग्यारह पे दो चार चौबीस पे तीन, तो सबसे बड़ा रीज़न था पी एच के विन किया था अपना टाइटल, तो उसका सबसे बड़ा रीज़न होगा ये नसरुल्ला राना, जो इस साल अभी भी आपको दिखे नहीं खेलते हुए, ठीक है। अगर खेलते हैं ना मस्ट पिक ले लेना, तब शायद बहुत बेटर टीम दिखेगा पी एच के। नसरुल्ला राना बैटिंग से भी हार्ड हिट कर सकते हैं। Manjinder Singh as a bowler खेलते हैं, बट मुझे नहीं लगता ये ज़्यादा बॉलिंग करते हैं गाइस, इवन इनका बैटिंग से भी परफॉर्मेंस नहीं है खास। ऐसा नवाज एक आधा मैचेस में ओपन भी किया था, एक आइडियली ओपनर है, शायद हो सकता है आप इनको दिखो इस मैच में मोहम्मद बलाल का जगह जो होना चाहिए, ये एक आइडियल मूव होना चाहिए, टेक्टिकल मूव। ऐसा नवाज टू थाउजेंड नाइनटीन और नहीं टू थाउजेंड नाइनटीन तो लास्ट ईयर था, टू थाउजेंड एटीन में हाईएस्ट विकेट टेकर भी थे, जरूर आप इनको ट्राई कर सकते हो अगर खेलते तो। अरबाज खान का अच्छे चॉइस है नहीं। मोहम्मद हसान खान का लास्ट ईयर अच्छा था, इस ईयर दोनों मैच में दो दो विकेट, बट थोड़े ज़्यादा एक्सपेंसिव मुझे लग रहे थे मोहम्मद हसान खान, तो अब चाहो तो ले सकते हो। लास्ट मैच में दो तीस पे दो हो सकता है, इनको ड्रॉप करके राना अगर कुछ फिटेड फिट हो जाते हैं तो ज़रूर शायद बैक कर जाए। इश्तियाक मोहम्मद का सॉरी हाँ तो अब आता हूँ इश्तियाक मोहम्मद शायद ना खेले। ओवरऑल टी ट्वेंटी में अगर रिकॉर्ड देखोगे एक चार विकेट है, फिर एक विकेट है, फिर चार पंद्रह जीरो, बट इनको भी टीम में चांस देना चाहिए, ये मेरा पर्सनल मतलब ये भावना है, बिकॉज लास्ट ईयर इनका भी कमाल का सीजन था, बट इस साल अभी भी ये खेलते हुए आप हमको लोग को देखे नहीं। तो ANALYSIS ज़्यादा नहीं, कुछ ही मैं बोलूँगा कि KCC guys more inform team है, आपको मालूम है तीन मैच विन करके आ रहा है, इनका बॉलर्स विकेट ले रहे हैं, बैट्समैन रन कर रहा है, इवन मिडिल ऑर्डर से भी सपोर्ट मिल रहा है, ठीक है। Lots of team combination depends on toss, तो इसके लिए फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, तो टेलीग्राम चैनल जरूर जरूर से ज्वाइन हो जाना। P H K guys is without N Rana, तो ये पी एच के का बॉलिंग में सबसे बड़ा फॉल्ट है कि अफजल को छोड़ के अच्छे फास्ट बॉलर्स है नहीं इनके पास। यासिम मुर्तजा, अनस खान अच्छा बॉलिंग कर रहा है, दोनों लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, बट दोनों शायद पावर प्ले में ज़्यादा सक्सेसफुल ना हुए, तो ये थोड़ा दिक्कत देगा इस टीम को।
तो देखते हैं इस मैच में क्या होता है। तो आपके लिए सेफ कैप्टन मैंने लिखा नहीं यहाँ पे। सेफ कैप्टन ऑब्वियसली जनता क्या करेगा, जनता के हिसाब से अगर सेफ जाना है तो आजाज खान सबसे बड़ा सेफ कैप्टन होने वाला है। फिर अगर जाना है तो यासिम मुर्तजा, ये दोनों शायद जनता के हिसाब से सेफ कैप्टन होंगे। मेरे हिसाब से मैं थोड़ा रिस्क लेना पसंद करता हूँ। तो फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग तो पेस्काउ के साथ जाओ कैप्टन वाइस कैप्टन, बिकॉज अच्छे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करते हैं गाइस। इवन पेस्काउ का अगर रिकॉर्ड देखोगे तो वो भी कमाल का है। देखो चार मैच में छः विकेट लास्ट सीजन, इस सीजन में एक विकेट एक विकेट फिर तीन विकेट था। गाइस आइनास खान को भी जरूर ट्राई कर सकते हो, बिकॉज लास्ट इनिंग्स में चौंतीस रन किया था आइनास खान लोअर ऑर्डर में, फिर एक विकेट भी लिया था। तो आई थिंक ये इस मैच में ज़्यादा बॉलिंग के चांसेस मिले। एंड अगर कंपेयर करोगे ओपोनेंट के पास किंचित शाह जैसे बैट्समैन थे, बट इधर गाइस आइजाज खान को छोड़ के ना बहुत ज़्यादा बेहतर बैट्समैन है नहीं। जरूर मैं Rory Cox and J Atkinson better player है, अब इतने बेटर प्लेयर बैट्समैन है नहीं पीएचके के पास, तभी भी मैं प्रेफर करूंगा आइनास खान को एक आधा टीम में आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करो। ऐसे Murtaza common captain vice captain choice है। टी अफजल को भी ट्राई कर सकते हो अगर बैटिंग से सक्सेसफुल होते हैं तो गाइस ये कमाल के चॉइस होने वाले। तो फाइनल टीम आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिलेगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दो एंड हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। ये रहा मेरा फिलहाल का टीम, एजाज कैप्टन, वीसी यासिम एकदम जनता वाला टीम, बट फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगा जहाँ पे थोड़ा टिंकर करना पड़ेगा। रीज़न एक ही है यार, जनता का टीम से अगर खेलना है आपको तो मत खेलो मेरे हिसाब से, थोड़ा रिस्क लो, थोड़ा ज़्यादा गेन होगा, कुछ सीखोगे। हाँ, बट अनवांटेड रिस्क नहीं कि मैं एजाज खान को ड्रॉप कर दूँ, ये कोई आ, सही टैक्टिकल मूव नहीं होगा। इवन मैं ग्रैंड लीग में भी प्रेफर नहीं करूँगा एजाज को ड्रॉप करना, बिकॉज एटलीस्ट एक विकेट और बैटिंग से कुछ ना कुछ पॉइंट देंगे, तो ये आपके लिए ड्रीम टीम में जरूर पक्का जगह मिलने वाला है इनको। Rory Cox, Ainas Khan, Babar Hayat common pick, Waqas Barkat को मैंने ले लिया, J Davidson, D Pascoe, T Afzal, फिर एम हुसैन खान। तो आपको अगर रिस्क लेना पसंद है, मतलब आप अनवांटेड रिस्क नहीं, ये कैलकुलेटेड रिस्क, वकास बरकात ड्रॉप कर सकते हो, ये कैलकुलेटेड मैं बता रहा हूँ। इवन आप एम हसन खान को भी ड्रॉप कर सकते हो, इनको भी ड्रॉप कर सकते हो, तो ये दोनों आपके लिए टेक्टिकल मूव होगा। बट आप अगर एजाज को ड्रॉप कर देते हो तो ये शायद टेक्टिकल मूव ना हो, ये हो सकता है ये स्कोर ज़्यादा ना करे, बट आई थिंक ये मेरे हिसाब से टेक्टिकल मूव जो होगा आप वही लो, ना कि एक ज़बरदस्ती वाला रिस्क ले लेना, ठीक है। फाइनल टीम आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिलेगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you guys.